श्री स्वामे जी महराई ने 1955 में साथना सस्थंग हांसी 20 नवंबर इस यक के समापन से पहले गुरु महराई ने शिर्मत भगवद गीता में से वर्नन किया कि जो देवों के गुन है उन में समिलत है यग का करना गुरु महराई ने कहा भाईयो मैं तो यग को अच्छा समझता हूँ प्रंतु यदि ये उच्छ भावना वा पुरातन रीती से किया जाए उच्छ भावना एवं पुरातन रीती श्री स्वामी जी महराई ने कहा पर आज कल तो यगों का लोगों ने तमाशा बनाया हुआ है उन यगों से कोई परिणाम नहीं निकलेगा यग का अर्थ केवल अगनी होतर हुआ हवन यग केवल उसे ही ताप्रिया नहीं है यग सभी भले कारिया यग कहलाते हैं प्रानायाम भी यग है नियम से रहना भी यग है सादक अगर थोड़ा सा अपनी दिन चर्या में अपनी भावना को बदल ले वे थोड़ा सा दिन चर्या वही रहेगी वही अपना करतव करम होगा उसी परकार उठना बैठना सब कुछ होगा प्रन्तु भावना में अंतर होगा सड कुड कर कार्या करना अथ्वा अपने कार्या को यग समझना कि ये मेरा करतव करम है कहां कहां तक यग में समिलत किया गया अगर परिवार में किसी बात के लिए एक दूसरे के साथ विचारों का भेद भी आ गया तो उस स्थिती को कैसे संबालना है उसमें शांत कैसे रहना है ये सबी शुब करम माने गए गुरु महराज ने कहा ये यग तुझे मनों वांचित फल देने वाले होंगे ये सबी यग कहा गया पानी को स्वच रखना वायू को दूशित ना करना अपने स्वास्त का द्यान रखना शुब करम करना पुन करम करना सेवा करना ये सबी यग में समिलत हैं कल्यान के सबी काम जिससे मानव का कल्यान होता हो सबी काम यग हैं इसमें किसी प्रकार का भी संशे रखना जिससे मानव का कल्यान होता हो ये बुद्धी भेद भैकारी है हानी कारख है यग में ही अपना ग्यान वर्दन करना ग्यान को बढ़ाना और वै केवल स्वाध्याय से स्विम पढ़ करके सद्गरंथों का पाठ ये जो स्विम पढ़ना है वै बहुत उत्तम है अंत में केवल सुनने पर ही रह जावे तो सुनाने वाले के स्वार्थ भी होते है तो ना जाने कौन क्या कह जावे अग्यान एवं स्विम पुर्शारत ना करना अध्यान ना करना जब तक सादक स्विम स्वाध्या शील नहीं होगा तब तक उसे पूरण ग्यान भी नहीं होगा हमारे लुग में हम जब सब इसमें विचर रहे हैं तो अनकूलता और प्रतिकूलता तो बनी रहेगी अपने नित चर्या को अनकूलित बनाना कुछ समय स्वाध्याय के लिए अवश निकालना गुरु महराई ने कहा सब को स्वाध्याय अवश करना चाहिए भगवान भी नाम जपने वालों के बस में आ जाते हैं स्वाध्याय से अपने इश्ट से मिलाप हो जाता है स्वेम गुरु महराई ने कहा गीता यह अति उत्तम गरंथ है इसका भक्ति भाव पूरन भावना के साथ पाठ करना फिर चिंतन करना मनन करना इस पर विचार करना यहां इस पाठ से इश्ट तक का मिलाप होता है जिसके लिए सादक दिन रात जाब करता है इस यग से करने से स्वाधै करने से वे अति सुगम हो जाता है क्योंकि मार्ग मिल जाता है उचित अनुचित का ज्यान हो जाता है यह स्वाध्याय इतना प्रभाव डालता है चाहे कम चाहे ज्यादा मार्ग के भीतर परिवर्तन आने लगता है और परिवर्तन जिसके भीतर जिसका भीतर परिवर्तित हो गया वे तो अपने लक्ष को प्राप्त कर गया हाँ तुम राम नाम का रादन किया करो साथ में स्वाध्याए भी किया करो जहां उसका नाम होगा और स्वाध्याए से उसके अवतरित होने का ग्यान होगा तो सादक कदा पी डामा डोल नहीं होगा महराज ने तो कहा है उसकी कृपा का पूरन ग्यान होना चाहिए किस रंग में किस रूप में किस परकार से वे सादक के पास आता है अगर स्वाध्याए नहीं किया होगा तो उसे यही नहीं पता चलेगा कि उस शक्ती से मेरा मिलाप हो चुका है वे मेरे भीतर आ चुका है वे प्रकट हो चुका है उसके अशीरवाद बरपूर प्राप्त हो सकते हैं स्वाध्याई से ग्यान अरम हो जाएगा और जब तक ग्यान नहीं होगा तब तक सादक के अंदर द्रड़ता भी नहीं होगी और ग्यान होने पर फिर वे डामा डोल भी नहीं होगा इसलिए स्वाध्याई करो नाम का जाब करो यह तो भगवान को बानता है वे देव ऐसे प्रियतन शील उपासक के वशी भूत हो जाते हैं सब को नाम के जाब के साथ साथ प्रति दिन नियमत अध्यन अवश करना चाहिए हे कुरुदेव आपको बार बार नमस्का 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 कल प्रति अध्यॅकर नमस्काता है